जय हिंद साथियों, इंडियन नेवी में आई है बम्पर भर्ती, 1531 पदों पे आई है भर्ती। पोस्ट का नाम है ट्रेडमैन सिविलियन। तो ट्रेडमैन सिविलियन में भर्ती आई है और इसमें क्या क्या ELIGIBILITY है, क्या क्राइटेरिया है, कैसे फॉर्म को फिल करना है, क्या सैलरी होगी, क्या आपको अलाउंसेस मिलेंगे, कैसा एग्जाम होगा, सारी बातें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो तो अपने किसी साथी को, अपने किसी दोस्त, अपने छोटे भाई, किसी को भी इसके बारे में आप इन्फॉर्म कर सकते हो इस वीडियो के जरिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं क्या क्वालिफिकेशन मांगा है। तो क्वालिफिकेशन इसमें मांगी गई है ten plus two plus I T I. कुछ ट्रेड इसमें बताएंगे जिसकी चर्चा हम करने वाले हैं अभी आगे। ट्रेड मांगे गए हैं प्लस अप्रेंटिसशिप। अप्रेंटिसशिप ऐसा वैसा अप्रेंटिसशिप बिल्कुल नहीं मांगा गया है आपसे। आपसे एक खास तरह का अप्रेंटिसशिप मांगा गया है जो आपको नेवल, नेवल होता है, जो नेवी से किया गया अप्रेंटिस या डक यार्ड से किया गया अप्रेंटिस, वो मांगा गया है इसमें। तो नॉर्मली अप्रेंटिस आपने किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल बिल्कुल भी नहीं हो। हो सकता है मैं गलत हूँ, मगर notification में ऐसा लिखा हुआ है। जैसे फॉर्म अप्लाई करने का होगा उसके बाद इस चीज़ें साफ हो जाएंगी। तो आप इसको एक बार जरूर अप्लाई करके देखिएगा अगर आप एलिजिबल हैं या आपने अप्रेंटिस किया हुआ है तो इसको एक बार जरूर देखिएगा। एज की बात कर लेते हैं। एज 18 से 25 साल मांगी गई है। एज में रिलैक्सेशन आपको मिलेगा, जैसे कि आप ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, फिजिकली हैंडीकैप्ड हो, एक्स सर्विसमैन हो, हर चीज़ का आपको रिलैक्सेशन मिलेगा अगर एज में चाहते हैं आप। तो मिनिमम एज की 18 साल, मैक्सिमम 25 साल मांगी गई है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं ट्रेड, कौन कौन से ट्रेड। तो अभी तक जितने भी ट्रेड आपने सुने थे अपने आईटीआई में, सारे ट्रेड इसमें मांगे गए हैं, जैसा कि electrician, fitter, carpenter, turner, mechanic, mechanic vehicle और आपको, अ, जो भी लॉन्ड्री वगैरह, टेलर, मतलब तमाम दुनिया के ट्रेड, जितने भी आप ट्रेड अभी तक सुने हैं सारे ट्रेड इसमें मांगे गए हैं। तो 1531 पोस्ट आई, काफी ज्यादा पोस्ट है। अब हम बात कर लेते हैं सैलरी की। सैलरी कितनी होगी, सैलरी के बारे में बता दूं मैं। सैलरी इसकी लेवल 2 की है, 19,900 इसका बेसिक पे है। इसमें डीए जुड़ेगा आपका 31% जो प्रेजेंट में चल रहा है। जब आप, आपकी ज्वाइनिंग होगी तब तक ये डीए बढ़ चुका होगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एचआरए की। एचआरए इसमें 2400 से 8100 तक का एचआरए मिलता है आपको। ये आपके सिटीज या एरिया पे डिपेंड करता है, जैसे कि आप किसी अच्छी सिटी में रह रहे हो, मुंबई में रह रहे हो तो वहाँ का एचआरए आपको ज़्यादा मिलेगा, या किसी आप किसी गाँव वगैरह में रह रहे हो तो वहाँ का एचआरए आपको उस हिसाब से मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं इसमें क्या क्या एक्स्ट्रा अलाउंसेस और मिल जाते हैं। पहले आपको मिल जाता है सी ड्यूटी। सी ड्यूटी पे है, जैसे आप उस पे हैं, डकयार्ड पे हैं या शिप पे हैं, तो आपको 3000 से 5400 तक का आपको अच्छा वो सी ड्यूटी मिलता है, अलाउंसेस मिलता है। हार्ड एरिया अलाउंस, जैसे कि आप निकोबार और आप लक्षद्वीप में हैं तो आपको 25% मिलता है आपका पे बैंड का, प्लस में जीपी जुड़ता है, प्लस एमएसपी जुड़ता है।
एच आर ए मैंने आपको बता ही दिया। टी ए की बात कर लेते हैं, टी ए चार सौ से सोलह तक सौ तक का आपका टी ए भी मिलता है आपको इसमें, तो काफ़ी अच्छी पोस्ट है। रिटायरमेंट की बात कर लें तो रिटायरमेंट आपका 58 ईयर्स या फिर 60 ईयर्स है। 15 साल में आप रिटायरमेंट लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, मगर इसके लिए आपको पता करना पड़ेगा कि आप सिविलियन भर्ती हो रहे हो, शायद आप इसके लिए एलिजिबल ना हो, मगर इसको एक बार आप चेक करना पड़ेगा क्योंकि ऐसे मैं गलत इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दे सकता। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन पेपर की। तो क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन बहुत ही ईजी आने वाले हैं, टोटल 100 क्वेश्चन आने वाले हैं। और किस किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आएंगे उस बारे में हम देख लेते हैं। पहला रीजनिंग से आएगा, रीजनिंग से 10 क्वेश्चन आएंगे आपको, जनरल इंग्लिश से भी आएंगे आपको 10 क्वेश्चन, और आपको न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड यानी कि मैथ, मैथ में से आएंगे आपको 10 क्वेश्चन। अब आ जाता है जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस से आपके आएंगे 20 क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं आपको। उसके बाद सबसे खास जो आने वाला है वो आने वाला है आपके ट्रेड से क्वेश्चन, जो भी आपका ट्रेड है, तो ट्रेड आपका जो भी ट्रेड है, इलेक्ट्रिशियन फिटर जो भी है, उसमें से 50 क्वेश्चन आने वाले हैं। तो टोटल 100 क्वेश्चन आने वाले हैं, कोई भी माइनस मार्किंग नहीं होगी आपकी। और इसकी ओपनिंग डेट कब से फॉर्म भरना स्टार्ट हो रहा है, तो फॉर्म भरना स्टार्ट हो रहा है 20 फरवरी से इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो रहा है और 18 मार्च तक इसका फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। कोई भी फीस नहीं लग रही है, बिल्कुल फ्री फॉर्म है। आप इसको जरूर भरिएगा अगर आपने नेवल अप्रेंटिसशिप किया हुआ है या डकयार्ड से अप्रेंटिसशिप किया हुआ है, या हो सकता है एक बार आप फिल करके देखना, शायद आप इसके लिए एलिजिबल हो। नॉर्मल है भी अप्रेंटिसशिप मांगा हो तो शायद आप उसके लिए भी एलिजिबल हो, मगर एक बार आप इसको फिल करके जरूर देखना, एक बार आप इसको जरूर ट्राई करना कि क्या इसमें ELIGIBILITY है। मगर NOTIFICATION में जो दिया है मैंने आपको वही बताया है, कोई भी अदर इंफॉर्मेशन नहीं दी है अपने से जोड़ के। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर कुछ बातें छूट गई हो, कुछ इन्फॉर्मेशन, तो कमेंट बॉक्स से आप मुझसे पूछ सकते हैं या मेरी मेल आईडी पे आप मेल भी कर सकते हैं। तो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।